स्वागत है आपका आज के नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं bra size measurement. जी हाँ, इसके अगले वीडियो में meaning of X L S M L XL double XL in garment cloth in Hindi, ये वाले वीडियो में आपने बहुत सारा प्यार दिया, तो ये वीडियो भी इसके ही रिलेटेड वीडियो है, measurement के रिलेटेड। अगर वो वाला वीडियो आपने नहीं देखा तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं, उसमें आपको पता चलेगा कि कपड़ों पे size, size का मीनिंग और मतलब क्या होता है उन लेटर्स का। तो यहाँ पे अभी हम सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जब भी हम ऑफलाइन या online मा-, मार्केट में bra लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे size लिखा होता है और उसके बाद A B C D E ये सब लिखा हुआ है, तो उसका मतलब क्या होता है और size का मतलब क्या होता है वो ये वीडियो में हम देखने वाले हैं। और ये हम measurement किस तरीके से लेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हमें दो size का measurement लेना होएगा। एक हमारा होता है फुल बस्ट और दूसरा होता है हमारा कमर से थोड़ा ऊपर, यानी Cup size और बैंड size. Cup size आएगा वो हमारा फुल बस्ट आएगा और जो हमारी बैंड size आएगी वो हमारे कमर से थोड़ा सा ऊपर, जहाँ पे हम यहाँ पे बांधेंगे। तो सबसे पहले जो हमें नाप लेना है वो आपको लेना है बैंड size का नाप, यानी कमर से थोड़ा सा ऊपर इस तरीके से। तो हमें सबसे पहले ये नाप लेना है और उसके बाद हमें cup का नाप लेना है। cup का मतलब होता है A B C D और जो हमारी size लिखी होती है वो हमारी बैंड size का नाप लिखा हुआ होता है। ये बात आप खास ध्यान रखिएगा। तो जब भी हम लेने के लिए जाएंगे तो वहाँ पे लिखा होगा अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस, इस, इस तरीके से लिखा हुआ रहेगा। तो वो हम किस तरीके से चूज़ करेंगे वही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपना बैंड size नापना है। अगर आया तीस इंच तो आपको तीस इंच की ही bra लेनी है, आपको अपना फुल चेस्ट नापना नहीं है, वो हमारी Cup size होती है। तो यहाँ पे हमारा तीस इंच आया। लेकिन एक बात मैं और बता दूं कि अगर यहाँ पे आपने थोड़ा सा फिटिंग में ही नापना है, अगर आपने अपना फिटिंग में नापा है और यहाँ पर आया है आपका ट्वेंटी नाइन इंच, तो आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी नाइन की जगह पर तीस इंच लेना है, क्योंकि ये जो size है वो अट्ठाईस, तीस, thirty two, thirty four, thirty six, thirty eight size में अवेलेबल होती है। तो यहाँ पे हमारा ट्वेंटी नाइन आया है तो आपको तीस इंच लेना है, अगर थर्टी वन आया है तो आपको थर्टी टू लेना है। लेकिन अगर ट्वेंटी नाइन और हाफ आया तो आपको तीस इंच लेना है, लेकिन ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव इंच यानी साढ़े अट्ठाईस इंच आया है तो आपको अट्ठाईस इंच लेनी है, क्योंकि ट्वेंटी नाइन का होता नहीं है और तीस का थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। इसके लिए ये बात आप खास ध्यान रखिएगा। अगर एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे थर्टी टू और हाफ आया है तो आपको थर्टी टू का ही लेना है। तो ये सब, ये बात आप खास ध्यान रखिएगा कि अगर आपने अपना बैंड size का नाप लिया है और यहाँ पे आपका आया है ट्वेंटी नाइन इंच तो आपको चूज़ करनी है तीस इंच। तीस इंच आपको यहाँ पे याद रखना है। और उसके बाद आपको लेना है अपना फुल चेस्ट का नाप। फुल चेस्ट का नाप आप इस तरीके से ले सकते हैं इंच टेप की मदद से। तो फुल चेस्ट का नाप लिया और यहाँ पे आपका आया है करीबन थर्टी थ्री इंच, तो आप क्या करेंगे, तो हम क्या चूज़ करेंगे, तो यहाँ पर हमारा आएगा तीस इंच सी। वो कैसे आएगा वो, वो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर देखिए, यहाँ पे फुल चेस्ट आपका आया 33 इंच और बैंड size आया आपका यहाँ पर 30 इंच। तो 33 को हम माइनस करेंगे 30 इंच यानी 30 इंच से, तो कितना बचेगा? तो हमारा बचेगा तीन इंच। तो ये हमारा क्या होता है, फुल चेस्ट होता है हमारा ए दो A B C D, यानी ए का मतलब होता है एक इंच, दो का मतलब, बी का मतलब होता है दो इंच, सी का मतलब होता है तीन इंच, डी का मतलब होता है फोर इंच, ई का मतलब होता है फाइव इंच। ये जो है वो वो हमारा डिफरेंस है आपके बैंड size और फुल चेस्ट में कितना डिफरेंट है। तो देखिए यहाँ पे हमारी तीस इंच है और यहाँ पे हमारी तैंतीस इंच है। तो तैंतीस इंच में से हम तीस इंच माइनस कर देंगे तो ये हमारा कितना बचेगा, तीन इंच। तो यहाँ पे तीन इंच का मतलब होता है सी size, तो तीस सी आएगा। अगर समझ लीजिए कि यहाँ पे हमारी जो बैंड size है वो है हमारी करीबन 34 इंच और यहाँ पे चेस्ट है वो है हमारी करीबन 38 इंच। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी फुल बस्ट है यानी Cup size है वो है 38 इंच, उसमें से हम माइनस कर देंगे बैंड size यानी 34 इंच। तो 38 को हम 34 के साथ माइनस करेंगे तो ये हमारा मिलेगा फ़र्क, जो डिफरेंट मिलेगा वो चार इंच का मिलेगा। तो हमें यहाँ पे चार इंच का मतलब होता है हमारा डी, ए का मतलब होता है एक, बी का मतलब होता है दो, सी का मतलब होता है तीन, डी का मतलब होता है चार। तो यानी हमारा यहाँ पे आएगा थर्टी डी। ये बात आप खास ध्यान रखिएगा। सो आई होप कि ये आप ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर कुछ भी आपको दिक्कत है तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा वो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।